माय डियर फ्रेंड्स नमस्कार। Dhra classes में आपका स्वागत है। आज मैं क्लास ट्वेल्थ के Flamingo प्रोज का fourth chapter The Rattrap का फोर्थ पार्ट का हिंदी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूँ। माय डियर फ्रेंड्स ये फोर्थ पार्ट का हिंदी एक्सप्लेनेशन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो होने वाला है और बहुत ही ईजी ढंग से इसको एक्सप्लेन करेंगे। प्रत्येक वर्ड की मीनिंग तथा सेंटेंसों के ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू को विशेष रूप से बताते हुए आगे बढ़ेंगे, जिससे आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना महसूस हो। माय डियर फ्रेंड्स हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इस पैराग्राफ को। ध्यान देंगे। The man with the rat trap अर्थात चूहेदानियों वाले आदमी ने had never before seen iron master at Ramsay. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स चूहेदानियों वाले आदमी ने रामसे के मालिक लोह व्यापारी को पहले कभी नहीं देखा था। अर्थात हैड नेवर बिफोर सीन का मतलब होता है पहले कभी नहीं देखा हुआ था। किस आदमी को? आयरन मास्टर एट रामसे, अर्थात लोह व्यापारी रामसे के मालिक को, अर्थात उसने कभी भी नहीं देखा था। आगे देखेंगे my dear friends, and did not even know, और यह भी नहीं जानता था व्हाट हिज नेम वाज, कि उसका नाम क्या था। Very easy point of view के साथ आप समझ रहे होंगे my dear friends. And did not even know, और यह भी नहीं जानता था व्हाट हिज नेम वाज, कि उसका नाम क्या था। आगे देखेंगे, but it occurred to him, परंतु उसके दिमाग में आया। But it occurred to him का मतलब परंतु वह यह बात उसके दिमाग में आई, that if the fine gentleman thought, यदि वह भला आदमी सोचता है, that if the fine gentleman, fine gentleman को मत कहते हैं भले आदमी, नेक आदमी के लिए फाइन जेंटलमैन का प्रयोग किया गया है। That if the fine gentleman thought, अर्थात यदि वो कि यदि वह भला आदमी सोचता है कि he was an old acquaintance, acquaintance का मतलब होता है उसका पुराना परिचित, कि वह उसका कोई पुराना परिचित है। He might perhaps throw him a couple of kronor, तो शायद माइट का प्रयोग किया गया है माय डियर फ्रेंड यहाँ पर मॉडल वर्ब के रूप में, जिसके लिए शायद का प्रयोग किया गया है। तो ही माइट परहैप्स अर्थात शायद वो उसे Throw him a couple of kronor, अर्थात शायद वो उसे दो क्रोनोर फेंक कर दे दे। कपुल का मतलब होता है जोड़ा या दो, तो इसको हम यहाँ पर इस तरह समझेंगे कि उसने ऐसा सोचा कि वह उसका कोई पुराना परिचित है तो शायद वह उसे दो क्रोनर फेंक कर दे दे। ऐसा किसने सोचा माय डियर फ्रेंड्स? पहले के पार्ट को आप थोड़ा ध्यान देंगे। ऐसा चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति ने सोचा, किसके बारे में सोचा? उस आयरन मिल के मालिक के विषय में। आगे देखेंगे my dear friends, therefore, therefore का मतलब होता है इसलिए, दियर फोर को कहते हैं हिंदी में इसलिए। He did not want, he did not want, my dear friends, he did not want undeceive him all at once. ध्यान देंगे, इसलिए वो उस लोह व्यापार, व्यापारी के भ्रम को तुरंत ही दूर नहीं करना चाहता था। यहाँ पर ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, इसलिए वह उस लोह व्यापारी के भ्रम को तुरंत ही दूर नहीं करना चाहता था। My dear friend, did not want to undeceive him all at once, इसका मतलब होता है तुरंत ही उसके भ्रम को दूर किया जाना। तो ये नहीं चाहता था कि उसके भ्रम को तुरंत ही दूर किया जाए। आगे देखेंगे, यस, यस का मतलब होता है हाँ। God knows things have gone down hill with me, अर्थात गॉड किसके लिए प्रयोग किया जाता है? भगवान के लिए। यस गॉड, यस गॉड का मतलब हाँ भगवान। नोज, नोज का मतलब प्रेजेंट डिफिनिट का है माय डियर फ्रेंड्स, ये प्रेजेंट डिफिनिट का सेंटेंस है। गॉड नोज अर्थात हाँ भगवान जानता है। Things have gone down hill with him me, with me, ध्यान देंगे कि मेरे साथ बहुत बुर-, बुरा हुआ है। ही सेड, उसने कहा, उस आदमी ने कहा कि हाँ भगवान जानता है मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, उसने कहा। आगे देखेंगे, you should not have resigned from the regiment said the iron master. तो पहले हम यहाँ से समझेंगे इस सेंटेंस को। सेड द आयरन मास्टर अर्थात उस लोह व्यापारी ने कहा, क्या कहा my dear friends? You should not have resigned from the regiment, अर्थात तुम्हें रेजिमेंट से त्यागपत्र नहीं देना चाहिए था।
ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर एक रेजिमेंट की बात की जा रही है जिसमें वो नौकर था, ऐसा अनुमान लगा रहा है कौन, वो लोह व्यापारी। तो उसने कहा you should not have resigned from the regiment, अर्थात तुम्हें रेजिमेंट से त्यागपत्र नहीं देना चाहिए था। आगे देखेंगे, दैट वाज द मिस्टेक, वह गलती थी। दैट वाज द मिस्टेक का मतलब वह गलती थी। If only I had still been in service at that time, at the time. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, उसने कहा काश उस समय भी मैं सेवा में होता। If only I had still been in the service का मतलब एट दैट टाइम, अर्थात काश उस समय भी मैं सेवा में होता। It never would have happened, तो यह कभी भी ना होता। इस बात को कौन कह रहा है? वो आयरन स्टोर का जो आयरन मिल थी उसका मालिक कह रहा है इस बात को। किसके बारे में कह रहा है? उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति के बारे में कह रहा है। वो एक अनुमान के तहत। आगे देखेंगे, ये स्टोरी आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टेड बनने वाली है माय डियर फ्रेंड्स। आगे हम इसको देखेंगे कि कैसे क्या बातें हो रही हैं। हम इसको बहुत, हाँ ध्यान देंगे my dear friends. Well now of course, of course का मतलब खैर, आप ध्यान देंगे, नाउ ऑफ कोर्स का मतलब होता है खैर आप, you will come home with me, खैर आप तुम मेरे साथ घर चलोगे। You will come home with me का मतलब तुम मेरे साथ घर चलोगे। यहाँ पे फ्यूचर टेंस का प्रयोग किया गया है माय डियर फ्रेंड्स। आगे देखेंगे, to go along up to the manor house. Manor house का मतलब होता है जमींदार, अर्थात हाउस मीन्स घर। तो यहाँ इसको हम इस तरह से समझेंगे, द मैनर्स हाउस अर्थात जमींदार के घर, घर पर। ध्यान दीजिए माय डियर फ्रेंड्स, जमींदार के घर पर। जमींदार किसको कहते हैं? जो भूस्वामी होता है, किसी क्षेत्र विशेष का मालिक होता है, उसको जमींदार कहा जाता है। ये प्रथाएं पहले थीं, आज के समय में ये प्रथाएं नहीं रह गई हैं। तो उस समय एक जमींदारी प्रथा होती थी, तो इसको द मैनर कहा जाता है। आगे देखेंगे my dear friends, to go along up to the manor house, जमींदार के घर पर जाना, and be received by the owner like an old regimental कमा कैमरेड्स। ध्यान दीजिए माय डियर फ्रेंड्स, अर्थात जमींदार के घर पर जाना और उसके स्वामी द्वारा सेना के पुराने साथी की भांति स्वागत किया जाना।
सेना के पुराने साथी के साथ, रेजिमेंट के साथ स्वागत किया जाना। That however did not please the tramp, हालाँकि इस बात से ट्रैम्प का मतलब जो धुमक्कड़ व्यक्ति, अर्थात इस बात से धुमक्कड़ खुश नहीं हुआ। ध्यान दीजिए my dear friend, did not please the tramp, that however did not please the tramp का मतलब ये जो बातें किया उस आयरन मिल के मालिक ने, तो ये बातें उस धुमक्कड़ व्यक्ति को खुश नहीं कर पाई, अर्थात सारी चीज़ें एक अनुमानता थीं जो कि असत्य थी। माय डियर फ्रेंड्स, आगे के पैसेज में आप समझेंगे कि ये बातें कहाँ पर जा रही थीं। नो, नो, आगे देखेंगे my dear friends, no, no means नहीं। I couldn't think of it, can का पास्ट टेंस, पास्ट जो है कुड का प्रयोग किया गया है। I couldn't think of it का मतलब मैं इसके बारे में सोच भी नहीं सकता था। I couldn't think of it का मतलब मैं इसके विषय में, इसके बारे में सोच भी नहीं सकता था। ऐसा कौन कहता है? वो रैट रैप अर्थात चूहेदानी को बेचने वाला व्यक्ति जिसको धुमक्कड़ के नाम से जाना जाता है माय डियर फ्रेंड्स, उसने कहा कि I couldn't think of it अर्थात मैं इसके बारे में सोच भी नहीं सकता था। ही सेड, उस व्यक्ति ने इस बात को कही, लुकिंग क्वाइट अलार्म्ड। ध्यान दीजिए माय डियर फ्रेंड्स, उसने बिल्कुल चौकन्ना अपन होकर के, अलार्म का मतलब होता है एकदम चौकन्ना हो जाना, उसने बिल्कुल चौकन्ना अपने को दिखाते हुए कहा। He said looking quite alarm का मतलब वो बिल्कुल ही चौकन्ना सतर्क होते हुए अपने को दिखाते हुए कहा। आगे देखें क्या कहा, बड़ी ही इंटरेस्टेड बात है माय डियर फ्रेंड, ये पैसेज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। This passage is very interested for, interesting for you my dear friends. आगे देखेंगे, he thought, he thought of the thirty kroner, उसने तीस क्रोनर के बारे में सोचा। He thought of the thirty kroner अर्थात उसने तीस क्रोनर के विषय में सोचा, बारे में सोचा। To go up to the manor house would be like throwing himself voluntary into the lion's den. ध्यान दीजिए my dear friends, my dear friends, he thought, he thought of the thirty kronor, उसने तीस क्रोनोर के बारे में सोचा। आगे हम देखेंगे इस सेंटेंस को my dear friends, to go up to the manor house अर्थात जमींदार के घर जाना। To go up to the manor house का मतलब होता है जमींदार के घर जाना। Would be, would be like, throwing himself, would be like throwing himself मतलब स्वयं को स्वेच्छा से, वॉलेंट्री का मतलब होता है, वॉलेंट्रीली का मतलब होता है माय डियर फ्रेंड फेंकने के लिए प्रयोग किया जाना वाला, जाने वाला शब्द। तो उसने कहा कि जमींदार के घर जाना स्वयं को स्वेच्छा से फेंकने के लिए कहाँ पर फेंकने के समान होगा? Into the lion's den. Den means होता है मांद माय डियर फ्रेंड, जिसमें शेर रहता है। तो उसने ये कहा कि जमींदार के घर जाना स्वयं को अपनी इच्छा से शेर की मांद में फेंकने जैसा होगा, अर्थात अपने आप को स्वयं शेर की मांद में ले जाना होगा, फेंकना होगा। अब आप समझ सकते हैं कि उसकी सोच क्या थी माय डियर फ्रेंड्स, किसकी सोच, उस रैट रैप अर्थात चूहेदानी बेचने वाले धुमक्कड़ व्यक्ति की सोच क्या थी। वो बहुत डरा हुआ था कि उस जमींदार के घर जाना, उस जो है जमींदार के घर जाना उसके लिए क्या होगा, एक जो है स्वयं को अपने शेर की मांद में फेंकने के समान होगा। ध्यान दीजिए my dear friends, he only wanted a chance to sleep here in it. ध्यान दीजिए माय डियर फ्रेंड्स, वो तो बस यहाँ केवल क्या चाहता था, सोने के विषय में, अर्थात सोना चाहता था। फार्ग कहाँ पर, भट्ठी में सोने का, अर्थात उसको सोने की कहाँ पर इच्छा थी, उस भट्ठी के पास में सोने की इच्छा थी उसकी। And then sneak away as inconspicuously as possible. ध्यान दीजिए my dear friend, as possible का मतलब होता है यथासंभव, यथासंभव। स्नीक अवे का मतलब होता है चुपके से खिसकने का उसको मौका चाहिए था। इनकॉन्स्पिकुअसली अर्थात उसको वो सोचता था कि उसको सोने का अवसर मिलता और यथासंभव चुपके से खिसकने का एकमात्र मौका चाहता था, अर्थात वहाँ से वो चले जाने का मौका चाहता था। माय डियर फ्रेंड्स, इसको पुनः देखेंगे इस लाइन को। वह तो बस यहाँ ढलाई घर अर्थात भट्ठी में सोने का और यथासंभव चुपके से खिसकने का एक मौका चाहता था। कौन? वो चूहेदानी बेचने वाला जो धुमक्कड़ व्यक्ति था। माय डियर फ्रेंड देखेंगे, the iron master assumed, the iron master assumed का मतलब लोह व्यापारी ने समझा। द आयरन मास्टर अस्यूम्ड का मतलब लोह व्यापारी ने समझ लिया। अस्यूम्ड का मतलब होता है समझ जाना, समझा। दैट कि ही फेल्ट एम्बरास्ड, कि वो अपने खराब कपड़ों के कारण शर्मिंदा है। ध्यान दीजिए my dear friends, He felt embarrassed because of his miserable clothing. Embarrassed का मतलब होता है असेम्ड, जिसको कि शर्मिंदा कहते हैं। तो ही फेल्ट, उसने अनुभव किया, ऐसा सोचा, विचार किया। एम्ब्रास्ड बिकॉज, उसने इस प्रकार से सोचा कि ऑफ हिज मिजरेबल क्लॉथिंग, क्योंकि वो अपने खराब कपड़ों को पहन रखा है, कारण वह शर्मिंदा था, अर्थात वो व्यक्ति शर्मिंदा था, ऐसा उसने सोचा। प्लीज डोंट थिंक, तब उसने क्या कहा माय डियर फ्रेंड्स, कृपया ऐसा ना सोचिए। प्लीज डोंट थिंक का मतलब कृपया ऐसा मत सोचें, ना सोचें। That I have such a fine home, कि मेरा इतना सुंदर घर है। फाइन होम का मतलब सच ए फाइन होम का मतलब इतना सुंदर घर है। I have such a fine home अर्थात कि मेरा इतना सुंदर घर है। ठीक, that you can can not show yourself there, कि तुम वहाँ जा ही नहीं सकते। Can not show yourself there का मतलब तुम वहाँ जा ही नहीं सकते, उसने कहा। यहाँ पर योर सेल्फ का प्रयोग किया गया है माय डियर फ्रेंड्स, स्वयं के लिए बताई बताई गई है बात, उसके लिए कि you can not show, show means होता है दिखाना, प्रस्तुत करना, जाना। So you, so you can not show yourself there का मतलब कि तुम वहाँ जा ही नहीं सकते। इसको हम थोड़ा इस तरह से समझेंगे, जब हम किसी के यहाँ पहुँचते हैं, जाते हैं, तो अपने आप को प्रस्तुत करते हैं, उसको शो के रूप में यहाँ वर्ड में प्रयोग किया गया है। आगे देखेंगे, इसी सेड उसने कहा, एलिजाबेथ, एलिजी, एलिजाबेथ के विषय में, एलिजाबेथ इज डेड. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड, एलिजाबेथ मर चुकी है। एलिजाबेथ इज डेड का मतलब एलिजाबेथ मर चुकी है। As you may already have heard, जैसा कि तुम पहले ही सुन चुके होगे। As you may already have heard का मतलब जैसा कि तुम पहले सुन चुके होगे। हेड मीन्स होता है सुनना, ऑलरेडी मीन्स पहले ही। हैव का प्रयोग किया गया है परफेक्ट के रूप में, परफेक्ट टेंस के रूप में। तो as you have already have heard अर्थात तुम पहले ही जैसा सुन चुके होगे। ध्यान देंगे my dear friends, my boys are abroad अर्थात मेरे लड़के विदेश में हैं। एब्रोड का मतलब होता है विदेश में रहना। माई बॉयज आर एब्रोड का मतलब होता है कि मेरे लड़के, मेरे बच्चे जो भी हैं विदेश में हैं। एंड और there is no one at home except my oldest daughter. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, और घर पर मैं और मेरी सबसे बड़ी बेटी, एल्डेस्ट डॉटर, ओल्डेस्ट डॉटर का मतलब होता है सबसे बड़ी बेटी, अर्थात उसने कहा कि घर में मैं और मेरी सबसे बड़ी बेटी के अलावा, एक्सेप्ट का मतलब होता है अलावा, कोई नहीं है। Except my oldest daughter and myself, इसका मतलब कि घर में मैं और मेरी बड़ी बेटी के अलावा कोई नहीं है। आगे देखेंगे we were just saying, we were just saying का मतलब होता है, वी का मतलब हम अभी अभी कह रहे थे, वी वियर जस्ट सेइंग का मतलब हम अभी अभी कह रहे थे, दैट कि it was too bad we didn't have any company for Christmas. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, उसने कहा कि हम अभी भी अभी अभी कह रहे थे कि बड़ी बुरी बात थी, इट वाज टू बैड अर्थात बहुत ही बुरी बात थी, we didn't have any company for Christmas अर्थात कि क्रिसमस पर हमारे साथ कोई नहीं था। कंपनी मीन्स होता है साथ और क्रिसमस मीन्स होता है क्रिश्चियन का जो त्यौहार, जो पर्व होता है उसको क्रिसमस कहते हैं माय डियर फ्रेंड, बड़े दिन के रूप में मनाते हैं। तो यहाँ पर it was too bad we didn't have any company of Christmas अर्थात बड़ी बुरी बात थी कि क्रिसमस पर हमारे साथ कोई नहीं था। आगे देखेंगे now come along with me, now come along with me का मतलब नाउ मीन्स अब, अलोंग विद मी अब मेरे साथ आओ, now come along with me का मतलब अब मेरे साथ आओ, एंड हेल्प अस और मेरी मदद करो, हमारी मदद करो, make the Christmas food disappear a little faster. ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, अब मेरे साथ आओ उसने कहा, अब मेरे साथ आइए और क्रिसमस के भोजन का थोड़ा और जल्दी समाप्त करने से में हमारी मदद करो। ध्यान देंगे यहाँ पर the Christmas food disappear, disappear का मतलब हो समाप्त करना, खाना, अर्थात the Christmas food disappear a little faster का मतलब होता है जल्दी करना, थोड़ा जल्दी करना। तो इसको इस तरह से हम समझेंगे क्रिसमस के भोजन का को थोड़ा और जल्दी समाप्त करने में हमारी मदद करें, क्योंकि उस क्रिसमस के अवसर पर उसको भोजन प्राप्त करना था, भोज पर जाना था, तो उसने कहा आप मेरे साथ आइए और उस भोजन में हाथ बटाइए जिससे हम उससे जल्द से जल्द उसे समाप्त कर पावें, खा पावें। हमारे साथ फास्ट कीजिए, भोजन कीजिए। इस बात को कह रहा है, कौन कह रहा है my dear friends? The iron master, जो लोह स्वामी था, किससे कह रहा है? उस रेट रैप बेचने वाले धुमक्कड़ व्यक्ति से कह रहा है। आगे की लाइनों में हम देखेंगे माय डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंटरेस्टेड चैप्टर होगा आपके लिए, बहुत ही इंटरेस्टेड पैसेज है my dear friends. But the stranger said no. ध्यान देंगे, परंतु अजनबी ने कहा नहीं। स्ट्रेंजर सेड नो का मतलब अजनबी ने बार बार कहा, मना किया। उस अजनबी ने कहा बार बार मना करता रहा। And no and again no, यानी कि कहने का तात्पर्य मना करना, बार बार मना करना, कि उस अजनबी ने बार बार मना करता रहा, उस अजनबी ने बार बार मना करता रहा। And no and the iron master saw, और लोह व्यापारी को लगा, लोह व्यापारी ने ऐसा समझा, that he must give in, कि उसे हार मान लेनी चाहिए। जैसे कोई आदमी यदि किसी बात को कहने से बार बार इनकार करता है तो हमें यकीन मान लेना पड़ता है कि ठीक है चलिए भाई इसी की बात सही है। इस तरह से उसको एक्सेप्ट करना पड़ा, उस बात को मान लेनी चाहिए, ऐसा उसने सोचा। किसने सोचा? उस आयरन मास्टर ने सोचा, उस लोह स्वामी ने सोचा। माय डियर फ्रेंड्स, किसके विषय में सोचा? उस धुमक्कड़ व्यक्ति के विषय में सोचा जिसने कि बार बार उसको उसके घर जाने से मना किया था। आगे देखेंगे, अर्थात उसको उसके लिए जिद नहीं करनी चाहिए घर ले जाने के लिए, ऐसा उसने सोचा। आगे देखेंगे, it looks as though Captain Van Stable Stahl prefer to stay with you tonight. ध्यान देंगे my friend, उसको लगा कि मानो, ऐसा लगता था उसको, it looks as दो, उसको ऐसा लगता था जैसा कि कैप्टन वान स्टेल ने, कैप्टन वान स्टेल ने आपके साथ आज रात ठहरना पसंद किया। ध्यान दीजिए my dear friends, it looks as though Captain Van Staal prefer to stay with you tonight, अर्थात उसको ऐसा लगा कि मानो कैप्टन वान स्टेल ने आपके साथ आज रात ठहरना पसंद किया। आगे देखेंगे my dear friends, Sten Somm, Sten Somm अर्थात स्टेन सोम जिसका कि एक उपनाम था स्टेन सोम। ही सेड, उसने कहा, टू द मास्टर ब्लैकस्मिथ, उसने मुख्य लोहार से कहा। किससे कहा? He said to the master blacksmith, अर्थात उसने मुख्य लोहार से कहा। And turn on his, and turn on his heel, और पीछे की ओर घूम गया। हील का मतलब होता है एड़ी, तो यहाँ पर ध्यान देंगे माय डियर फ्रेंड्स, मुड़ गया अर्थात वो पीछे की ओर घूम गया।
आगे देखिए, but he laughed, but he laughed to himself. ध्यान दीजिए माय डियर फ्रेंड्स, किंतु वो स्वयं पर हंसा, वो हंस पड़ा वो व्यक्ति। But he laughed to himself as he went away, अर्थात जाते जाते वह अपने आप हंसा। ही लाफ्ड टू हिमसेल्फ का मतलब होता है अपने आप से हंसना, अर्थात किंतु जाते जाते वह अपने आप हंसा। एंड द ब्लैक स्मिथ, और लोहार, ब्लैक स्मिथ का मतलब लोहार ने, हु न्यू हिम, जो उसे जानता था, अंडरस्टूड वेरी वेल, अर्थात जो उसे अच्छी तरह से समझ गया, that he had not said his last word, कि वह अपनी अंतिम बात नहीं कह चुका था, कि अभी जिस व्यक्ति से बातें हो रही हैं उस व्यक्ति ने अपनी बात अभी नहीं दोहराई है। तो यहाँ पर कौन जान गया था? उस लोहार जो ब्लैक स्मिथ था वो जान गया था उस व्यक्ति के बारे में। किस व्यक्ति के बारे में माय डियर फ्रेंड्स? उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति के बारे में। और जिससे प्रश्न कौन कर रहा था? उस मिल मालिक आयरन मास्टर जिससे कि वो बात कर रहा था। आगे देखेंगे my dear friends, it was not more than half an hour. Half an hour का मतलब होता है आधे घंटे। हाफ एन आवर का मतलब आधे घंटे। It was not more than half an hour का मतलब आधे घंटे से कम समय में ही। ध्यान दीजिए my dear friends, it was not more than half an hour का मतलब आधे घंटे से कम समय में ही। Before they heard the sound of carriage wheel outside the forge, आधे घंटे से कम समय में ही ढलाई घर, जहाँ पर ढलाई का कार्य होता था माय डियर फ्रेंड्स, ढलाई घर अर्थात भट्ठी के बाहर, फार्क अर्थात उस भट्ठी के आउटसाइड ऑफ द फार्क का मतलब होता है भट्ठी से बाहर उन्हें एक वाहन, अर्थात कैरिज का मतलब होता है व्हील कैरिज, पहियों की आवाज़, अर्थात वाहन के पहियों की आवाज़ सुनाई पड़ी। अर्थात किसकी आवाज़ सुनाई पड़ी? The sound of carriage wheel का मतलब वाहन के पहियों की आवाज़, the sound of carriage wheels अर्थात पहियों, वाहन के पहियों की आवाज़ सुनाई पड़ी। आगे देखेंगे, and a new guest came in, और एक नया अतिथि अंदर आया। गेस्ट का मतलब होता है अतिथि।
और न्यू का मतलब होता है नया, तो a new guest came in का मतलब होता है पास्ट टेंस में सेंटेंस है my dear friends. And a new guest came in का मतलब और एक नया अतिथि अंदर आया। But this time it was not the iron master. ध्यान देंगे my dear friends, परंतु इस बार यह लोह व्यापारी नहीं था। जो अंदर आया वो आदमी वो लोह व्यापारी नहीं था। इस बात को कौन कह रहा है my dear friends? वो धुमक्कड़ व्यक्ति कह रहा है। He had sent his daughter, उसने अपनी बेटी को भेजा था। किसको भेजा था my dear friends? He had sent his daughter, उसने अपनी बेटी को भेजा था। डॉटर मनी मीन्स पुत्री होता है my dear friends, sent means होता है भेजना। यहाँ पे पास्ट परफेक्ट टेंस का प्रयोग किया गया है my dear friends. अप्रेसेंटली, अपरे, अपेरेंटली अर्थात भेजा था यह आशा करते हुए, अपेरेंटली होपिंग अर्थात यह आशा करते हुए, that she would have better powers of persuasion than he himself. किस आशा के साथ उसको भेजा था my dear friends? यह आशा करते हुए भेजा था कि मनाने की ज़्यादा अच्छी शक्तियाँ उसमें अधिक होंगी, अर्थात मनाने की, किसी को मना लेने की अच्छी शक्तियाँ उसमें उससे अधिक होंगी। इस हिसाब से उसने अपनी पुत्री को भेजा था। किसने? उस आयरन मास्टर ने my dear friends, जो कि एक भूस्वामी, एक मिल मालिक था, उसने अपनी पुत्री को भेजा था, जिसके विषय में पहले ही बता दिया गया है my dear friends कि वो पुत्री उसकी एक बड़ी पुत्री थी जो कि एक उसके परिवार में रहती थी। तो किसको मनाने के लिए, किसको बुलाने के लिए भेजा था? उस रैट रैप धुमक्कड़ व्यक्ति को मनाने के लिए भेजा था, जो उसका एक कन्फ्यूजन था, जो उसका, उसका एक सोच था कि वो मेरा, मेरा एक पुराना मित्र है। आगे देखेंगे my dear friends, देखेंगे my dear friends, she entered, उसने प्रवेश किया। किसने प्रवेश किया? सी किसके लिए प्रयोग किया गया है माय डियर फ्रेंड्स? उस ओल्ड डॉटर के लिए प्रयोग किया गया है, उस आयरन मास्टर की लड़की के लिए प्रयोग किया गया है। सी इंटर्ड, सी इंटर्ड का मतलब उसने प्रवेश किया। Followed by a, followed by a valet, पीछे पीछे, फॉलोड बाय वैलेट का मतलब पीछे पीछे बाह पर बड़ा फर का coat, followed by a valet carrying on his arm, अर्थात उसने अपनी बाह पर क्या ले रखा था, एक कोट डाली थी वो अपनी बाह में एक कोट के लिए, कोट के लिए हुए थी, पीछे पीछे अपनी बाह पर बड़ा फर अर्थात कोट को लिए डाले हुए उसका निजी नौकर था। कौन था? Carrying on his arm a big fur coat, एक बड़ी फर कोट जो ऊपर से नीचे तक पहनी जाती है my dear friends. She was not, उसके साथ में कौन था? उसका एक नौकर था जिसको, जिसने अपनी बाहों में उसको लिए हुए था।
आगे देखेंगे, she was not at all pretty, वो बिल्कुल आकर्षक नहीं थी। ये कौन कह रहा है? वह धुमक्कड़ व्यक्ति कह रहा है my dear friend. She was not at all pretty का मतलब वो बिल्कुल ही आकर्षक नहीं थी, अर्थात बिल्कुल ही अच्छी सुंदर नहीं थी। प्रिटी किसके लिए प्रयोग किया जाता है? सुंदरता के लिए, तो अट्रैक्शन के लिए। तो she was not at all pretty का मतलब वो बिल्कुल ही आकर्षक नहीं थी। बट सीम्ड मॉडेस्ट, परंतु शालीन दिखाई पड़ती थी। मॉडेस्ट का मतलब होता है शालीन, सीम्ड में से प्रतीत, प्रतीत होती थी। ये भी पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है my dear friends. And quite shy, और बहुत संकोचशील लग रही थी। कैसी लग रही थी? एंड क्वाइट से का मतलब होता है संकोचशील लगना। आगे देखेंगे, इन द फार्ग, ढलाई घर में, अर्थात उस भट्टी के पास में my dear friends, in the forge everything was just as it had been earlier in the evening. ध्यान देंगे my dear friend, most important line for your interesting understanding. ध्यान देंगे my dear friends, ये जो है उस ढलाई घर में सब कुछ वैसा ही था जैसा कि पहले शाम को था। ध्यान देंगे, यब इन द फार्ग अर्थात ढलाई घर में एवरीथिंग वाज जस्ट, हर कुछ सब कुछ जो है उसी प्रकार से था, एज it जैसा कि it had been earlier in the evening, जैसा कि वो पहले शाम को था। अर्लियर इन द इवनिंग का मतलब होता है पहले शाम को था, जैसा कि उसने देखा था। द मास्टर ब्लैक स्मिथ, मुख्य लोहार, and his apprentice still sat on their bench. ध्यान देंगे my dear friends, अर्थात मुख्य लोहार और उसका सहायक अभी अभी बेंच पर बैठे थे। अप्रेंटिस स्टिल सैट का मतलब होता है अभी अभी, on their benches, still sat का मतलब अभी अभी बैठे हुए थे अपने बेंच पर। कौन? मुख्य लोहार और उसके जो अप्रेंटिस करने वाले जो उसके सहयोगी थे, अभी अभी बेंच पर बैठे थे। एंड आयरन एंड चारकोल, ध्यान दीजिए my dear फ्रेंड, और लोहा और काठ कोयला, चारकोल का मतलब होता है काठ का कोयला, अर्थात लोहा और काठ का कोयला, still glowed in the furnace, अभी अभी अर्थात अभी भी भट्टी में चमक रहे थे। ध्यान देंगे my dear friends, and iron and charcoal still glowed in the furnace, glowed का मतलब होता है चमक, चमकीना, ब्राइटनेस उत्पन्न करना, तो still glowed in the furnace का मतलब होता है अभी अभी चमक रहे थे। आगे देखेंगे my dear friend, the stranger had, अजनबी जो व्यक्ति था, देखेंगे my dear friend, stranger had stretched himself out on the floor, अर्थात अज-, अजनबी जो व्यक्ति था, अर्थात उस चूहेदानी बेचने वाले ने जमीन पर पसर गया था, अर्थात वो पसरा हुआ बैठा था। स्ट्रेच मतलब फैल करके, himself out on the floor का मतलब फर्श पर फैल करके बैठा हुआ था, पसरा हुआ बैठा था। And lay with a piece of pig iron under his head, और अशुद्ध लोहे का, ध्यान दीजिए my dear friends, and lay with a piece of pig iron, pig का मतलब कच्चे लोहे से तात्पर्य होता है, और उस अशुद्ध लोहे का एक टुकड़ा सिर के नीचे लगाकर लेटा हुआ था my dear friends. Pig iron under his head का मतलब अपने सिर के नीचे लगा करके लेटा हुआ था। And his hat pulled down over his eyes, और उसने अपना टोप आँखों पर सरका लिया था। अर्थात जैसे आप देखते हैं कि हैट जो लोग लगाते हैं कभी-कभी अपने आँखों के पास कर लेते हैं, सरका लेते हैं जब उनको नींदें आती हैं, अर्थात वो किसी ऐसी मुद्रा में होते हैं। And his hat pulled down over his eyes, अर्थात उसने अपने हैट को अपनी आँखों पर सरका लिया था। As soon as the young girl caught sight of him, ध्यान देंगे my dear friend, जैसे ही युवा लकड़ी ने, लड़की ने, अर्थात उस युवा लड़की ने, जैसे ही उस युवा लड़-, लड़की, लड़की ने उसे देखा, ध्यान देंगे my dear friends, and young girl caught, जैसे ही उस युवा लड़की ने उसको देखा, साइट ऑफ हिम का मतलब उसको देखा, उसके पास गई, सी बेंट अप, वो उसके पास गई, एंड लिफ्टेड हिज हैट, और उसका टोप उठा दिया। एंड लिफ्टेड हिज हैट का मतलब और उसके टोप को अर्थात हैट को उसने उठा दिया। आगे देखेंगे, the man was evidently used to sleeping with one eye open, अर्थात साफ तौर पर उस आदमी को एक आँख खोलकर सोने की आदत थी। ध्यान दें, कुछ लोग अपनी दोनों आँखों को मूंद कर नहीं सोते हैं, उनकी एक आँख खुली रहती है my dear friends. तो ऐसा था कि उस अजनबी आदमी ने भी अपनी एक आँख बंद कर रखी थी और एक आँख खोल रखी थी, अर्थात उसकी एक आ-, उसकी आदत थी कि वो एक आँख को खोल कर सोता था, अर्थात आँख खोल कर सोने की आदत थी। आगे देखेंगे my dear friends, he jumped up, he jumped up, अर्थात वो उछला। ही जम्प्ड अप का मतलब होता है वह उछला। एब्रॉडली, एब्रप्टली अर्थात अचानक, वो अचानक उछला। ही जम्प्ड अप एब्रप्टली का मतलब वो अचानक उछला। And seemed to be quite frightened, और बिल्कुल डरा हुआ लगा। किस रूप में लगा? And seem to be quite frightened का मतलब पूर्ण रूप से डरा हुआ लगा my dear friends. तो this is the last passage for Hindi explanation my dear friends. और मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे हर स्टूडेंट के पास हमारी वीडियो पहुँच पावें और वो एग्जाम में इसका फ़ायदा उठा पावें, जिससे उनको क्वेश्चन के आंसर और सारी चीज़ें समझने में आसानी हो। और मैं प्रयास करूँगा my dear friends कि प्रत्येक क्वेश्चन का आपको हिंदी ट्रांसलेशन बताते हुए उसको एक्सप्लेन करने का मैं आपको वीडियो बनाऊंगा, जिससे आप हर तरह से समझ पाएंगे। तो आप इसको लाइक करेंगे और शेयर करेंगे my dear friends. Dhra classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Thank you very much, धन्यवाद my dear friends, नमस्कार।